ओके, आज हम सीखने वाले हैं smithrathod के जैसा बिग सर्कल ब्लर इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं, उन्हीं के जैसा आप फ्लैशिंग इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं। सबसे पहले आप इसका प्रीव्यू देख लीजिए। तो अगर आपको भी कुछ इस प्रकार से smithrathod के जैसा वीडियो बनाना सीखना है तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देख लीजिए। तो ऐसा वीडियो बनाने के लिए तो आपको एक वीडियो को रिकॉर्ड करना होगा। कैसे करना है सबसे पहले वो आप देख लीजिए। हम कुछ इस प्रकार से चल के रिकॉर्ड किए हैं, आप जैसा करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो चलिए अब इसका एडिटिंग सीख लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे, अगर थोड़ा सा भी लगे, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको लेकर के चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। सबसे पहले मोशन निंजा ऐप को ओपन कीजिएगा, कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। उसके बाद प्लस वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, नौ बाई सोलह पे क्लिक कीजिएगा, ब्लैक बैकग्राउंड ले लीजिएगा, क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद प्लस वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, गैलरी ओपन होकर के आ जाएगा। जो आप वीडियो को रिकॉर्ड करके रखे हैं उसको आप ऐड कीजिएगा। तो चलिए उस वीडियो को हम ऐड कर लेते हैं, उन्हीं का वीडियो लेंगे। आप जो रिकॉर्ड करके रखे हैं उसको आप ऐड कर दीजिएगा, ऐड वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा, ऐड हो जाएगा। चलिए आपको प्ले करके दिखा देते हैं कि देख लीजिए भाई, ये नॉर्मल वीडियो है, इसमें कोई सा भी इफेक्ट अप्लाई नहीं हुआ है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। इसमें बस स्लो मोशन लगा हुआ है, ठीक है। इसी में इफेक्ट अप्लाई करके आप सबको दिखाने वाले हैं। इतना हो जाने के बाद अगर सॉन्ग के साथ मैच करना चाहते हैं वो आप कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें सिर्फ आपको बताएंगे किस प्रकार से आप big halo blur effect apply कर सकते हैं, साथ में आप फ्लैशिंग इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम हेलो ब्लर इफेक्ट अप्लाई करके आपको दिखा देते हैं। अप्लाई करने के लिए आप जहां से अप्लाई करना चाहते हैं कर सकते हैं। तो हम यहाँ से स्टार्टिंग पे आ जाएंगे, इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, कुछ इस प्रकार से इफेक्ट ओपन होकर के आ जाएगा। ऊपर आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आगे की तरफ चलिएगा, इधर आपको देखने को मिल जाएगा ब्लर मेटा, उसको आप ओपन कीजिएगा। तो चलिए हम ब्लर मेटा को ओपन कर लेते हैं। जैसे ही ओपन करेंगे तो इसमें आपको बहुत सारा ब्लर इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। आपको जो अच्छा लगता है वो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उस वीडियो में जो अप्लाई किया जाता है वो वाला जो सबसे ज्यादा वायरल हुआ है वो है हेलो सर्कल, ये वाला, इसको आप अप्लाई कर दीजिएगा। जैसे ही अप्लाई करेंगे कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा ब्लर इफेक्ट, जैसे कि आप देख सकते होंगे। इसको आप खुद से एडजस्ट कर सकते हैं। कैसे किया जाता है चलिए वो हम देख लेते हैं। सिंपल आप यहाँ से स्टैंडर्ड पे क्लिक कीजिएगा, कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। इसका ड्यूरेशन आप कहाँ तक रखना चाहते हैं, मतलब कि आप कहाँ तक चाहते हैं कि ब्लर इफेक्ट आए, तो इसका आप ड्यूरेशन, इसका साइज आप बढ़ा लीजिएगा। नॉर्मल हम दो सेकेंड तक कर लेते हैं, जैसे कि आप देख सकते होंगे। इतना हो जाने के बाद हम इसके स्टार्टिंग में आ जाते हैं कुछ इस प्रकार से। उसके बाद स्टैंडर्ड पे क्लिक करेंगे, पेंसिल का आइकन देखने को मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा।
जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ से आप खुद से एडजस्ट कर सकते हैं। कैसे करना है चलिए वो हम सीख लेते हैं। तो हम चाहते हैं स्टार्टिंग में मेरा पूरा ब्लर आ जाए और धीरे धीरे खत्म हो जाए, ठीक है। आप जैसा करना चाहते हैं कर सकते हैं, यहाँ पर आपको सब समझ में आ जाएगा। तो हम क्या चाहते हैं कि स्टार्टिंग में पूरा ब्लर आए और धीरे धीरे वो खत्म हो जाए। तो हम क्या करेंगे, स्टार्टिंग में आकर के रुक जाएंगे। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा प्लस आइकन की फ्रेम, इस पर आप क्लिक करके एक टिक लगा दीजिएगा। और यहाँ पर हम चाहते हैं स्टार्टिंग में जितना भी ब्लर हो जाए उतना हम अप्लाई कर दें। तो हम यहाँ से इसको पूरा फुल कर लेंगे, लास्ट इतना तक ब्लर इसमें कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर पूरा फुल कर लिए। उसके बाद हम चाहते हैं कि लास्ट में जा करके ये धीरे धीरे खत्म हो जाए, तो हम इसके एंड पॉइंट पे आ जाएंगे। फिर हम की फ्रेम के प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देंगे और इसको हम कम कर देंगे। आप जितना इसमें कम करना चाहते हैं कर सकते हैं, तो हम पूरा ही कम कर देते हैं कुछ इस प्रकार से। आप जैसा एडजस्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। इतना हो जाने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ग्लो। आखिर ये ग्लो इफेक्ट काम क्या करता है वो हम देख लेते हैं। तो हम इसके स्टार्टिंग में आ जाएंगे, यहाँ पर आपको ब्लर इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसमें हम जब ग्लो इफेक्ट बढ़ाएंगे तो देख लीजिए किस प्रकार से इसमें काम करेगा, ठीक है। देखिए उसको और उजला, उसमें लाइट आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो कितना ज्यादा लाइट आ चुका है। अगर इसको हम कम कर देंगे तो उसमें से लाइट ये खत्म हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते होंगे। तो आप जैसे रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। तो हम यहाँ पर पूरा फुल कर लेते हैं। स्टार्टिंग का जो की फ्रेम था उसी पे थे, तो हम इसको फुल कर लिए। फिर हम लास्ट वाला जो की फ्रेम लगाए उस पर आ जाते हैं और इसमें भी हम ग्लो इफेक्ट उतना दे देते हैं। हम चाहते हैं कि ये जो ग्लो इफेक्ट है मेरे पूरे ब्लर इफेक्ट में सेम रहे। आप जैसा करना चाहते हैं कम बेस, यहाँ से की फ्रेम के हेल्प से आप कम बेस कर सकते हैं। इतना हो जाने के बाद फिर से हम इसके स्टार्टिंग में आ जाते हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एंगल। यहाँ से आप इसका एंगल चेंज कर सकते हैं, लेकिन ये उतना भी जरूरी नहीं है, मतलब काम का नहीं है, ठीक है। अगर आपको काम आ जाए तो इसको आप देख लीजिएगा, इसको आप कम बेस करेंगे ना तो वो जो ब्लर इफेक्ट है उसमें थोड़ा सा एंगल इधर उधर होता है, लेकिन वो कोई काम का नहीं है मेरा, ठीक है। तो अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो हम इसको नॉर्मल इसी प्रकार से रहने देते हैं। उसके बाद डन पे क्लिक कर देते हैं। लीजिए हमारे वीडियो में ब्लर इफेक्ट लग चुका है। चलिए आपको प्ले करके दिखा देते हैं। कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, देख लीजिए। अगर इसका ड्यूरेशन बढ़ाना चाहते हैं तो आप बढ़ा सकते हैं, इस पे आप क्लिक कीजिएगा। हम इसको फुल इतना बढ़ा लेते हैं। फिर ये जो की फ्रेम है इस पर आप दबा करके रखिएगा और इसको लास्ट में ले जा करके रख दीजिएगा। तो अब ये लास्ट तक ब्लर इफेक्ट रहेगा, जैसे कि आप देख सकते होंगे। तो कुछ इस प्रकार से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इतना हो जाने के बाद अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें आप ग्लोइंग फ्लैशिंग इफेक्ट कैसे लगा सकते हैं। मेन वही था, काफी अच्छा लगता है भाई। तो आप देख लीजिएगा कहां से आपको इफेक्ट अप्लाई करना है फ्लैशिंग वाला। तो जहां से आपको अप्लाई करना है वहां पर आप आकर के रुक जाइएगा, बैक वाला आइकन पे क्लिक कर लेते हैं, इफेक्ट पे क्लिक कीजिएगा। जहां से आपको अप्लाई करना है फ्लैशिंग इफेक्ट वहां पर रुक करके इफेक्ट को ओपन कीजिएगा। कौन सा इफेक्ट है चलिए अब हम देख लेते हैं। ऊपर आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप आगे की तरफ चलिएगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा लाइट एंड कलर, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे बहुत सारा यहाँ पर लाइटिंग इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। अगर बाहरी साउंड आएगा तो भाई माफ कीजिएगा, बाहर काम हो रहा है तो आएगा ही, ठीक है। आप थोड़ा वीडियो पे ध्यान दीजिएगा। इतना हो जाने के बाद यहाँ पर आपको एक इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, ग्लो स्कैन, इसको अप्लाई करना है। तो चलिए इसको हम अप्लाई कर देते हैं। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप देख सकते होंगे। चलिए आपको प्ले करके दिखा देते हैं कुछ इस प्रकार से। इतना हो जाने के बाद यहाँ से आप डन पे क्लिक कर दीजिएगा। जो वो अप्लाई करते हैं सेम वही इफेक्ट है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद यहाँ से आप देखिएगा, अगर आपको लगता है कि इसका जो ड्यूरेशन है थोड़ा सा कम है, ज्यादा करना चाहते हैं, वो भी आप कर सकते हैं। कैसे करना है चलिए हम देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको प्ले करके दिखा देते हैं किस प्रकार से इफेक्ट देखने को मिलेगा। चलिए प्ले करते हैं, देख लीजिए कुछ इस प्रकार से। तो ये फ्लैशिंग जो इफेक्ट है ये काफ़ी फास्ट है, तो ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। हम चाहते हैं कि ये थोड़ा सा स्लो हो जाए। स्लो करने के लिए इसी लेयर पे क्लिक कीजिएगा फ्लैशिंग इफेक्ट वाले, और इसका जो साइज है आप बढ़ा दीजिएगा। उसके बाद इसका ये जो की फ्रेम है इसको आप दबा करके रखिएगा, लास्ट में ले जा करके रख दीजिएगा कुछ इस प्रकार से। अब इसमें थोड़ा स्लो इफेक्ट आएगा, जैसे कि आप देख सकते होंगे। चलिए आपको प्ले करके दिखा देते हैं, देख लीजिए कितना स्मूथ तरीका से। तो आप देख लीजिएगा, जैसे जैसे आपको देना होगा देख लीजिएगा। तो कितना अच्छा यहाँ पर हो चुका है। चलिए आपको स्टार्टिंग से प्ले करके दिखा देते हैं। कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा ब्लर इफेक्ट। तो आप सब सीख गए होंगे किस प्रकार से ब्लर इफेक्ट अप्लाई करना है। फिर से ये जो फ्लैशिंग इफेक्ट है इसको कैसे अप्लाई करना है आप सब सीख गए होंगे। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये एडिटिंग आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में।